सो वेल्कम गाईस आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं करियर आफ्टर 12 देखे 12 का रिजल्ट एक्जाम होने वाली है आप 12 क्लास में हैं और एक आपको डिसीजन लेना है कि सर हमें 12 के बाद कौन सा कोर्स करना चाहिए तो यहां आज मैं आपसे जो डिस्कस करने जा रहा हूं को इंटरनेशनल कोर्स के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूं मैं डोबिस्टिक कोर्स के बारे में किसी दूसरे वीडियो में डिस्कस करूंगा देखे जब कभी भी 12 के बाद स्टूडेंट कॉमर्स फील्ड में आगे ज्यादा है बहुत सारे multinational companies इंडिया में हैं तो ऐसा career जो कि आपको internationally establish कर सके जो आपको अच्छी salary भी दे सके और difficulty level उतना ज्यादा ना हो मतलब आप simultaneously अपने graduation के साथ में एक professional degree को अचीव कर सकते हैं तो आज दो short term period के course जो after 12 अगर pursue कर लेंगे तो ना केवल इंडिया वलकि आपकी reach globally होगी इंडिया में बहुत सारे student अपनी further study के लिए study visa पे out of इंडिया जाते हैं लेकिन उनके पास एक professional degree missing होती है लाखों रुपे खर्चा करने के बावजी वो अच्छी salary को achieve नहीं कर पाते लेकिन अगर हम international courses के बारे में discuss करें तो आपको क्या-क्या opportunities मिल सकते हैं तो सबसे पहले जब कभी भी 12 के बाद आपको career बनाना हो कोशिश कीजी specialization की और focus की अब specialization आपका हो सकता auditing field हो सकती है टेक्सेशन में आप जा सकते हैं management accounting में जा सकते हैं तो specialization focus होना चाहिए और professional degree की सबसे अच्छी बात professional degree जो है वो आपके पास technical knowledge लेकर आती है brand name global जिसको सारा world जाने ऐसा क्या designation हो सकता तो दिखिए अमेरिका USA से एक standard है एक gold care standard है वहां की education के point of view से अगर हम बात करें इंडिया में ही आप कर सकते हैं time period investment ये भी आपके criteria हो सकते हैं तो दोनों course के बारे में बात करें तो दोनों course में सबसे पहले में number one पर रख रहा हूं USCA में USCA में आपके लिए सबसे बड़िया profession के हो सकता after 12 आप इसको start कीजिए graduation में जो भी पढ़ेंगे वो almost 60 to 70 60% जो है वो आपको देखने को मिलेगा USCA में एक global management accounting का designation है अमेरिका का qualification है वर्ल्ड में रिकगनाईज है global qualification दूसरा US taxation अगर आपका interest taxation में है जिसको हम बोल रहे है enrolled agent यह course है हमारा यह है तो sir USCA में एक management accounting का world class profession है और enrolled agent USA taxation का world class profession है तो आप short period of time आपको पता है इस course को आप one और कुछ लोग तो six to eight month में भी अचीव कर सकते हैं जरूरी नहीं कि आपने 12 के बाद से अगर आप graduate भी है तो भी आप इन courses को pursue a short period of time graduation alone क्या इंडिया में आपको रिकगनेशन देगा कभी नहीं देगा तो आपको courses ऐसे choose करना चाहिए जो आपको internationally acceptability देते हूं जो आपको multinational companies, big four में job के opportunities देते हैं US CMA और enrolled agent ऐसे course हैं जो आपको option provide करते हैं आगे बढ़ें देखिए मैं अगर specifically US CMA के बारे में बात करूँ इसकी global reach क्योंकि management accounting का है enrolled agent taxation का एक license है तो आप इंडिया के management accountant नहीं बन रहे हैं आप global management accountant बन रहे हैं चाहिए फिर एक तो अच्छी salary मिलेगी graduate करने के बाद 20,000-25,000 की job के लिए struggle करते हैं वहीं graduation प्लस US CMA minimum five to six lakh का package होगा minimum five to six global mobility variety of ventures में planning and budgeting risk management corporate finance blockchain data analytics चीज़ का है और आप पांस साल दस साल अगर experience obtain कर लेंगे और एक अच्छे कैडर पर आप क्या है पहुंचने वाले तो CMA US से एक global reach देता है तो मैं बार-बार student से कहता हूं कि 2024 में आप अगर 12th pass हो चुके हैं या आपका graduation भी हो गया है तो graduation plus professional degree आपका target होना चाहिए आपके पास बिना professional degree के आपको recognize नहीं किया जाएगा बहुत सारे लोग मैंने देखा है graduation के बाद किसी mediocre college से MBA करते हैं पांच-छे लाक लगा कर भी और यहां पर आपका investment less than two lakh है less than दो लाक से भी कम है तो आप केवल graduation के बाद MBA ना करते हुए किसी मतलब mediocre level के college से जहां केवल आपने buildings देखके admission ले लिया नहीं research कीजिए international courses को करिए graduation plus professional degree आपकी life में बहुत बड़ा change ले करा सकता लेकिन बहुत सारे student को career counseling ही नहीं होती कि सर 12 के बाद क्या करना चाहिए इसलिए वो struggle करते हैं पास साल दस साल struggle करने के बाद यह knowledge मिलता है तो छोटे से वीडियो में प्लीज लाइब शबस्क्राइब चैनल